क्वेश्चन ये कर रहे हैं कि एक स्टोर में एक डिस्काउंट स्कीम है जिसमें आपको अगर दो शैम्पू खरीदते हैं तो एक के लिए आपको पैसा देना होगा फुल पैसा और दूसरे पर सिक्सटी परसेंट ऑफ है, ठीक है, जो कि सेम आकार का है और सेम क्वालिटी का है और सेम साइज का है और सेम प्राइस का भी है, यह भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन ये बोला गया कि what is the profit percentage of the store if each shampoo बोतल has the cost price of sixty percent below the mark price. Question में कह रहे हैं कि स्टोर का प्रॉफिट Percentage बताना है जबकि सभी बोतलें की जो प्राइस है उनके एमआरपी से साठ परसेंट कम, सॉरी उसके कॉस्ट प्राइस से साठ परसेंट अधिक लिस्ट की गई है या फिर उसका एम उसका जो कॉस्ट प्राइस है एमआरपी से साठ परसेंट कम है। तो दोनों तरीके देखिए, अगर को अगर मैं आपसे ये बोलूँ कि प्रत्येक बोतल की प्राइस सौ रुपये है तो उसका सीपी कितना हो जाएगा, सीपी साठ परसेंट कम यानी कि चालीस रुपये हो जाएगा। अगर ये आपका एमआरपी है तो ये कितना हो जाएगा, आपका सीपी हो जाएगा। क्वेश्चन में कह रहे हैं कि एक के लिए तो आपको सौ रुपये ही पे करना होगा, लेकिन दूसरे के लिए आपको क्या करना है, साठ परसेंट इसका ऑफ है, सौ का साठ परसेंट ऑफ करें कितना होगा, चालीस, कितना हो जाएगा चालीस। लेकिन लेकिन मेरे भाई इसका जो सीपी है वो तो सेम ही रहेगा, क्यों? क्योंकि अगर इसका प्राइस सौ है, देखो पहले का प्राइस क्या है सौ है, तो दूसरे का भी प्राइस सौ ही होगा, पर अगर आपने एक खरीदा तो दूसरे पर आपको साठ परसेंट का डिस्काउंट दिया जा रहा है, तो इस, इस, तो इस शैम्पू का प्राइस चालीस रुपये हो जा रहा है। तो टोटल उसने खरीदारी कितने की की, एक सौ चालीस रुपये की, लेकिन स्टोर को कितना रुपये का शैम्पू पड़ा, अस्सी रुपये का। अब अस्सी रुपये के सामान को एक सौ चालीस में बेच रहा है, प्रॉफिट कितना हो रहा है, साठ का, Percentage में साठ बटे अस्सी गुना सौ, चार से ये दो बार में, चार से पच्चीस बार में, चार और दो से तीन बार में। ओवरऑल स्टोर को कितना परसेंट का प्रॉफिट हुआ, पचहत्तर परसेंट का, ऑप्शन नंबर सी।